ओके then, ये जो क्लास होती है जो मैं आप लोगों को एक्स्ट्रा क्लास दे रहा हूँ, इसका कोई टाइम फिक्स नहीं है आप लोगों के लिए, ठीक है। जितने भी स्टूडेंट होंगे उस टाइम अवेलेबल तो वो ज्वाइन कर सकते हैं, अदरवाइज़ आप लोग इसी क्लास को ठीक आठ बजे यूट्यूब के ऊपर देख लीजिए, ठीक है। एक तो डाउट फिर से आगे स्टूडेंट के, तो मैं आप लोगों को दो मिनट लूँगा बस। तो समझिए, जिस भी स्टूडेंट ने अगर हिमाचल से बाहर कोई भी अपनी एजुकेशन को कंप्लीट किया है तो कोई बात नहीं, आप लोग सिर्फ हिमाचल के बोनोफाइड होना आप लोगों के पास ज़रूरी है, ठीक है। हिमाचल का बोनोफाइड होना कंपलसरी है, एजुकेशन कहीं से भी कर रखी हो आपने। इसके अलावा आप लोग 18 साल के होने चाहिए कंप्लीट, 18 प्लस, और 1 जनवरी 2003 से पीछे के होने चाहिए, ठीक है। 31 दिसंबर 2002 तक की आप लोगों की डेट ऑफ बर्थ होनी चाहिए। अगर आपकी एक दो दो हज़ार तीन डेट ऑफ बर्थ है तब भी आप लोग इसको अप्लाई नहीं कर सकते हैं, ये भी चीज़ आप लोगों ने ध्यान रखनी है। और उसके बाद अगर आप लोगों के प्लस टू में 50% मार्क्स हैं तभी आप इस एग्ज़ाम को दे सकते हो, अदरवाइज़ अगर आप लोगों ने ग्रेजुएशन कर रखी है तब शायद 50% का कोई फंडा नहीं है आप लोगों के लिए, ठीक है। ग्रेजुएशन होनी चाहिए। तो आज हमारा सेकंड मॉक टेस्ट है। सेकंड मॉक टेस्ट में आज हम जो बात करने वाले हैं, आप लोगों के एग्जाम में पूछे जाने वाले question total पाँच, कोडिंग एंड डिकोडिंग टोटल इसके पाँच या छः टाइप आप लोगों को बनेंगे एग्जाम में, और इसका एक टाइप जो आप लोगों के एग्जाम में पूछा ही जाता है उसके क्वेश्चन आज हम डिस्कस करेंगे, ठीक है। छोटा सा सेशन होगा, एक ही क्वेश्चन आप लोगों के साथ डिस्कस करूंगा, पाँच नंबर का क्वेश्चन आप लोगों को सीधा पूछा जाएगा, क्योंकि इसके बाद मेरी दस पंद्रह मिनट में क्लास है एक। कोडिंग एंड डिकोडिंग आप लोगों की जो क्लास होगी रात को नौ बजे, पूरा चैप्टर समझाऊंगा। इसी वीक सिर्फ कोडिंग डिकोडिंग करवाऊंगा, ठीक है, क्योंकि इसके छः या सात टाइप बनते हैं, वो आप लोगों को समझने पड़ेंगे। शीट्स आप लोगों को कल मिलेंगी इसकी, जो भी स्टूडेंट हैं पेड क्लासेस वाले। सामने आप लोगों के क्वेश्चन ऐसा लिखा होगा, एग्जाम में भी सेम ऐसा ही क्वेश्चन पूछा होगा। आप में से कितने ऐसे स्टूडेंट हैं जो इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं, जरा मुझे यस और नो में बता दीजिए। ऑडियो ऑफ ही रखना अपनी। आप में से कितने ऐसे स्टूडेंट हैं जो ऐसे क्वेश्चंस को सॉल्व कर सकते हैं, या किसी ने पहले देखा होगा ऐसा क्वेश्चन तो बताओ जल्दी। कर सकते हैं आप? ओके जी, ठीक है, ओके जी, ओके।
जिन्होंने देखा है वो तो ठीक है, जिन्होंने नहीं देखा है वो समझेंगे आज इस क्वेश्चन को और इस पूरे टॉपिक को। देखो, इसका जो बेसिक मेथड हम आप लोग करते हैं वो क्या करते हैं, हमें ऐसे क्वेश्चन दे दिया जाता है और आप लोगों से ये कहा जाता है कि ये इनने सर्टेन कोड, ये ये चीज़ें ऐसे ऐसे लिखी गई हैं, आप लोगों ने इस पूरे सर्टेन कोड को क्या करना है, कोडेड डिकोड करना है इसमें। और आप लोगों को ऐसे क्वेश्चन दे दिए गए होंगे, पूछा जाएगा कि शी का कोड क्या होगा, नोज का कोड क्या होगा, ड्राइवर का कोड क्या होगा, ये सारी चीज़ें। तो हम लोग क्या करना स्टार्ट कर देते हैं, हम लोग करना स्टार्ट कर देते हैं कि शी कहाँ कहाँ लिखा है ढूंढेंगे, शी यहाँ लिखा है, शी वहाँ लिखा है, कहाँ लिखा है। फिर हु कहाँ कहाँ लिखा है, अगर हु हमारा यहाँ पे लिखा है तो इसे भी यहीं ढूंढेंगे। तो ऐसे करते करते हमारे दो तीन मिनट खराब हो जाएंगे। आज का दिन आप लोगों को कम से कम चार या पाँच मिनट लगेंगे इस क्वेश्चन को करते हुए। बट जिस दिन आप लोगों की लास्ट क्लास होगी सैटरडे को, इसी क्वेश्चन को आप थर्टी सेकेंड में, मतलब कि आप लोग इस पूरे क्वेश्चन को आप सॉल्व करने में कम से कम वन एंड हाफ मिनट लोगे, ठीक है। तो मैं मैं चीज़ें आप लोगों को क्लास में बता दूंगा कैसे कैसे करनी है, बट आप लोगों ने इसको थोड़ा सा अभी भी समझना है कि हम इस क्वेश्चन को कैसे कर सकते हैं, ठीक है। थोड़ा सा हम यहाँ पे भी उसके बारे में बात करेंगे। आप लोगों को जब भी ऐसा क्वेश्चन आ जाए, आप लोगों को पूरी की पूरी लाइन लिखनी है। फिलहाल जब तक आप लोग प्रैक्टिस में हैं तब तक लिखोगे, इसके बाद जब आप लोग प्रैक्टिस से बाहर होंगे मैं आप लोगों को बता दूंगा कि आप लोगों ने क्या क्या लिखना है। आप लोगों ने ऐसे नोट डाउन करना है, जैसे यहाँ पे लिखा हुआ है she who knows Mohan, आप लोगों ने ऐसे लिख लिया she who knows Mohan. Starting में जब आप लोग प्रैक्टिस करोगे तो इसके आगे काउंटिंग भी कर सकते हो और इसके नीचे ऐसे लाइन लगाना चाहें तो लाइन भी लगा सकते हो। जैसे ही आप लोगों की नेक्स्ट लाइन आएगी, Mohan was a good driver, जैसे यहाँ पे मोहन पहले से लिखा है तो मोहन के नीचे डबल कोमा लगा दीजिए। वाज अ गुड ड्राइवर आप लोगों का कहीं भी नहीं है तो इसी लाइन के आगे आप लोग यहाँ पे लिखो वाज अ गुड ड्राइवर, ठीक है। ऐसे इसका जो सिंपल ट्रिक होगा वो मैं आप लोगों को बता दूंगा बाद में क्या करना आप लोगों को। ऐसे आप लोगों ने पहले इसको बिल्कुल अच्छे से समझना है। आगे है करण नोज मोहन, ठीक है, करण नोज मोहन। करण है जो आप लोगों का वो मोहन को जानता है, करण का इन दोनों लाइन में कहीं भी डिस्कशन नहीं है तो करण को यहाँ लिख दो। नोज का डिस्कशन यहाँ पे हुआ है तो तीसरी लाइन में आप लोग नोज के नीचे कर दो, यहाँ पे मोहन का डिस्कशन हुआ है। इस लाइन को फिर आप लोग ऐसे करना चाहें तो कर सकते हैं। नेक्स्ट जो आप लोगों का है who was a driver of Karan, who आप लोगों का कहाँ पे है, यहाँ पे है। वाज आप लोगों का कहाँ है, यहाँ है। Who was driver, okay is a good driver, ए का कोई कोड नहीं है, ठीक है। Who was good driver, sorry who was driver of Karan, तो ड्राइवर का कहाँ पे है, ये है करण आप लोगों का यहाँ पे है। ऑफ है कहीं, ऑफ का डिस्कशन कहीं नहीं है तो हम यहाँ से ऑफ को हटा सकते हैं। फिर आप लोगों ने ये वाला इतना सा लिख दिया, आगे लिखा हुआ है इस लाइन को हम इस तरह पढ़ेंगे। अब ये जो कोड दे रखे हैं आप लोगों ने इनको भी ऐसे ही लिखना है।
ये ध्यान रखना, ठीक है। सेम ऐसे ही आप इन कोड्स को लिखोगे तो इन कोड्स को लिखना हम स्टार्ट करेंगे तो कोड का क्या होगा आप लोगों का, जैसे ये वाले कोड लिखे तो आप लोग इनको नीचे करके लिख सकते हो, आप लोगों के पास पेज होगा, मैं यहाँ पे लिख देता हूँ। जैसे पहली लाइन पूरी लिख दीजिए, A M, O C, E H और एक्स एम, ये लाइन मैंने पूरी लिखी। आगे की लाइन एक्स एम है आप लोगों का, यहाँ से आप लोगों को ना हिंट मिल जाएगा कि इस लाइन में सिर्फ एक ही कोड के नीचे डबल कोमा है, तो इसका मतलब एक ही कोड होगा जिसके नीचे डबल कोमा होगा, बाकी लाइन ऐसी ही लिख दी जाएगी। यहाँ एच एम आ जाएगा, ए एल आ जाएगा, ए एस आ जाएगा और एक्स ओ आ जाएगा, ठीक है। इसके बाद है एक्स एम, ई एच और आई के। एक्स एम आप लोगों का ऑलरेडी यहाँ पे है, एक्स एम है आप लोगों का, ई एच है और आई के है। ई एच आप लोगों का यहाँ पे है और आई के जो आप लोगों का है वो हमने कहीं भी नहीं पीछे लिखा हुआ, तो आप लोग आई के को यहाँ पे लिख दीजिए। इसके आगे आगे है आप लोगों का आई के एच एम, आई के के नीचे आप लोग डबल कोमा लगा दीजिए, एच एम आप लोगों का यहाँ पे है, ओ सी लिख दीजिए, ओ सी आप लोगों का फोर्थ लाइन में है, और ई एक्स आप लोगों का कहीं पे है, तो ई एक्स जो आप लोगों का है कहीं पे है, हमने ई एक्स को लिखा हुआ है। एक मिनट, ई एक्स फालतू में तो नहीं आ गया, ई एक्स की जगह यहाँ पे ई जेड होगा ये, एक सेकंड रुको, कुछ गलत। ई जेड आप लोगों का इस लाइन के आगे चला जाएगा जो कि अलग होगा, और एक्स ओ आप लोगों का यहाँ पे है फोर्थ लाइन में, ठीक है जी। तो आप लोग इस लाइन को देख लीजिए, ये क्या आप लोगों की लाइन बनी है, और इस लाइन में आप लोग अपनी वैल्यूज़ को कंपेयर करना शुरू कर दो, ऐसे लिख दिया आप लोगों ने, ठीक है। ये वाली है, ये फर्स्ट लाइन है, ये दूसरी लाइन है, ये तीसरी लाइन है और ये फोर्थ लाइन है आप लोगों की। अब हम इन कोड्स को कैसे देखेंगे कि हमारा कोड कैसे आएगा। सबसे पहले स्टार्ट करना शुरू कर दो। पहली लाइन ये थी, दूसरी लाइन ये थी, तीसरी लाइन ये थी, फोर्थ आप लोगों की ये थी। कोड उठाना शुरू कर दो, कोड क्या क्या बनेंगे। आप लोगों ने शी को देखा कि शी के नीचे कितनी वैल्यू है, शी के नीचे कोई वैल्यू नहीं है। ऐसा कोई नंबर है आप लोगों का जहाँ पे आप लोगों का कोई ऐसा है, तो ए एम के नीचे भी कोई वैल्यू नहीं है, तो जो आप लोगों का शी होगा उसकी वैल्यू कितनी आएगी, ए एम आ जाएगी। हु आप लोग देख लो, हु कहाँ पे है, एक तो ये पहली लाइन में है हु और एक चौथी लाइन में है हु। तो यहाँ पे कोई ऐसा वर्ड है आप लोगों का जो पहली और फोर्थ लाइन में आप लोगों का आ रहा हो, तो कौन सा आ रहा है, एक ए सी आप लोगों का, सॉरी ओ सी आप लोगों का पहली लाइन में है और फोर्थ लाइन में है, तो हु का कोड आप लोगों का क्या आ जाएगा, ओ सी आ जाएगा। नोज आप लोगों का कहाँ कहाँ पे है, एक ये पहली लाइन में है और ये आप लोगों का तीसरी लाइन में है, तो नोज के लिए कोड क्या बन जाएगा, तो नोज का कोड आप लोगों के सामने है, ई एच पहली में है और तीसरी में है, तो नोज का कोड आप लोगों का क्या बन गया, ई एच। आगे आप लोगों का क्या है, मोहन। मोहन का देख लो कहाँ कहाँ है, मोहन पहली लाइन में है, दूसरी लाइन में है और तीसरी लाइन में है। यहाँ पे कोई ऐसा कोड है जो कि पहली, दूसरी और तीसरी में हो, एक्स एम आप लोगों का पहली, दूसरी और तीसरी में है, तो आप लोग एक्स एम को यहाँ पे लिख सकते हो, ठीक है। मोहन हो गया आप लोगों का, ये सारे आप लोगों के कंप्लीट हो गए। इसके बाद कौन सा बचा कोड, वॉज का कोड बचा है आपके पास। तो वॉज की वैल्यू देख लो, वॉज कहीं पे है आप लोगों का, तो वॉज आप लोगों का पहली और कौन सी उसमें है, इसमें आ रहा है फोर्थ लाइन में। ऐसा कोई वर्ड आप लोगों का है जो पहली और फोर्थ लाइन में आप लोगों का आ रहा हो, तो हमें थोड़ा चेक करना पड़ेगा पहली और तो फोर्थ में कौन कौन सी वैल्यू आ रही है। एक तो बोज आ गया पहली और फोर्थ में, और एक ड्राइवर आप लोगों का पहली और फोर्थ में आ रहा है, ठीक है। वॉज और आप लोगों का जो ड्राइवर है वो पहली और फोर्थ में आ रही है। यहाँ पे देख लो पहली और फोर्थ में क्या आ रहा है, पहली में आप लोगों का ए एस आ रहा है और यहाँ पे एक्स और ओ भी आ रहा है। तो यहाँ से एक चीज़ समझ आ गई कि जो वॉज और आप लोगों का जो ड्राइवर है इसका जो कोड होगा, या तो वो कोड आप लोगों का होगा ये वाला एच एम होगा, या होगा एक्स और ओ, एच एम होगा और आप लोगों का एक्स ओ कोड जो आप लोगों का होगा वो बोज का होगा, ठीक है। आगे आप लोगों के पास क्या बचा, अ गुड ड्राइवर, ठीक है। आपके पास क्या बचा, अ गुड। अ गुड आप लोगों का कौन कौन सा हो सकता है, हमें यहाँ से भी कुछ नहीं आइडिया मिलेगा क्योंकि यहाँ पे ए एल भी है और ए एस भी है। तो यहाँ पे ए और गुड के लिए आप लोगों के पास कोड क्या बनेंगे, या तो ए एल होगा या आप लोगों का ए एस होगा। और लास्ट में क्या बचा, करण बचा। तो करण के लिए आप लोगों का कोड क्या होगा, करण के लिए आप लोगों का कोड है, करण कौन सी लाइन में है, तीसरी और चौथी में, ऐसा कौन सा कोड थ्री और फोर्थ में है, तो आई के आप लोगों का थ्री और फोर्थ में है, ठीक है। इसके बाद ऑफ बचा है, ऑफ के लिए एक ही कोड बचेगा जो आप लोगों का ई जेड होगा। तो इस क्वेश्चन को आप लोगों ने इस तरह से करना है। पहले तो ये बताओ कितनों को समझ आया कितनों को नहीं। एक तो यहाँ पे स्पेस थोड़ा कम है इसलिए पता नहीं लगेगा आपको। ये आपकी रीजनिंग की क्लास है, ये क्लास नहीं है, एक मॉक टेस्ट है छोटा सा। आप में से कितने से स्टूडेंट को आइडिया मिला कि ये क्वेश्चन कैसा है? आप क्लास में लेट आओगे तो आपको थोड़ा समझ नहीं आएगा। बाकी स्टूडेंट बताइए, लिटिल बिट समझ आया? ये मैं दोबारा से फिर रिपीट करूँगा आपको कैसे करना है। ओके, बाकी स्टूडेंट देखिए, अब मैं इसको थोड़ा अच्छे से करके लिखूंगा, ठीक है, कोई बात नहीं। ये क्वेश्चन आपको समझ आएगा, क्यों? क्योंकि मैंने इसको आगे पीछे लिखा हुआ है, इस कारण नहीं पता लगा। ओके जी, ओके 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 ओके, ठीक है। अब ध्यान से समझना इसको एक बार फिर से। यही क्वेश्चन मैं आप लोगों को शाम को भी करवाऊंगा अपनी क्लासेस में। अब यहाँ से समझ लो, आप लोगों का कुछ क्वेश्चन ऐसे होते हैं जो आप लोगों को फाइव मार्क्स के दे दिए जाएंगे जो आपके सामने है। क्वेश्चन ऐसे लिखा होगा, शी हु नोज मोहन, इस कोड को लिखा गया है A M O C E H और एक्स एम में। Mohan was a good driver, इसको लिखा गया है X M, H M, A L, A S और एक्स ओ में। Karan was Mohan, sorry Karan knows Mohan, इसको लिखा है A S X M E H, sorry इसको लिखा गया है एक्स एम ई एच और आई के में। Who was a driver of Karan is known as आई के, H M, O C, E X और एक्स ओ में, ठीक है। इस, इस क्वेश्चन को जब हम करते हैं, एक बेसिक फंडा जो आप लोगों का होता है, जो आप लोगों का यूज़ किया जाता है आप लोगों के H P triple S B के एग्जाम में, वहाँ पे हम क्या करते हैं, इन वैल्यू को काउंट कर लेते हैं। तो जैसे शी कहीं लिखा है तो देख लेंगे शी कहीं नहीं लिखा है, तो यहाँ से एक ऐसा नंबर होगा जो कि पूरी वैल्यूज़ में कहीं नहीं होगा, तो हम उस नंबर को उठा लेते हैं और उसका कोड वो बना देते हैं। हु को ढूंढ लेंगे कहाँ कहाँ है, जैसे हु यहाँ लिखा है, हु यहाँ लिखा है, तो ऐसा कोई कोड आप लोगों का यहाँ पे होगा जो कि यहाँ भी होगा और यहाँ भी होगा, तो काउंट कर लो हु कहाँ है। ओसी का कोड भी सेम है, ओसी का यहाँ भी ओसी है, यहाँ भी ओसी है, तो इसका मतलब हु बन गया। आगे है नोज, नोज आपका पहली लाइन में है और तीसरी लाइन में है, तो पहली और तीसरी लाइन में ऐसा कौन सा वर्ड है जो आपका सेम होगा, ई और एच आप लोगों का सेम होगा। आगे है आप लोगों का मोहन, मोहन आपका कहाँ कहाँ है, मोहन पहली लाइन में है, दूसरी में है और तीसरी में है, तो पहली लाइन में और दूसरी और तीसरी में ऐसा कौन सा वर्ड है जो कि इक्वल चल रहा है, एक्स एम, एक्स एम और एक्स एम, ऐसे भी है। ये खत्म होगी पहली लाइन। वॉज का कोड ढूंढ लो, वॉज एक ऐसा वर्ड है जो कि दूसरी में है और फोर्थ लाइन में है, तो वॉज आप लोगों का कौन सा हो सकता है, एच एम और एच एम ही हो सकता है, ठीक है। ऐसे आप लोगों को करने पड़ेंगे, बट ऐसे क्या होता है आप लोगों का टाइम थोड़ा सा ज़्यादा लगेगा, क्योंकि आप लोगों के पास जो होगी वो टाइम मशीन सामने चल रही होगी, जिस कारण आपको टाइम ज़्यादा लगेगा। तो जो मैं मेथड आप लोगों को सिखा रहा हूँ, इस मेथड को अच्छे से समझिए, इसको कैसे करना है देखिए एक एक दो दो बार, तो आप लोग बड़े आराम से इसको समझ जाओगे कि ये ऐसे ही होगा या ऐसे नहीं होगा, ठीक है। समझिए इस मेथड को मैंने कैसे किया। आप लोगों ने क्या करना है, सबसे पहले ऐसे पूरी लाइन लिख लेनी है। जैसे मैंने लिखा she who knows Mohan. जहाँ पे समझ नहीं आएगा प्लीज़ वहीं पे चैट बॉक्स में लिख देना कि समझ नहीं आया, रिपीट कीजिए, ठीक है। आगे की लाइन में पहली लाइन में लिखा she who knows Mohan, ठीक है, लिख दिया। आगे की लाइन लिखो Mohan was a good driver. पहली लाइन कंप्लीट हो गई आप लोगों की। दूसरी लाइन में लिख रहा हूँ Mohan was a good driver. Mohan पहली लाइन में रिपीट हो गया है, उसके नीचे डबल कोमा लगा दो। वाज अ गुड ड्राइवर कहीं लिखा गया है तो वाज अ गुड ड्राइवर कहीं नहीं लिखा गया है आपका, ठीक है। तो इसको कंप्लीट कर दिया हमने। इसके बाद आगे चलिए और इसके आगे लिखा है करण नोज मोहन। करण जो आप लोगों का है वो मोहन को जानता है, तो मोहन आप लोगों का आ गया यहाँ पे, नोज आप लोगों का आ गया। करण ना पहली लाइन में है ना दूसरी लाइन में है, तो करण को तीसरी लाइन में वहां पे लिख दो जहां पे स्पेस बचा है। फोर्थ लाइन है who was driver of Karan. Who आप लोगों का फोर्थ लाइन में आएगा, क्योंकि फोर्थ लाइन आप लोगों की ऑलरेडी वैकेंट है। तो पहली लाइन आप लोगों की ये थी, दूसरी ये है, तीसरी ये है, फोर्थ ये है। यहाँ लिखा है who was driver of Karan, तो हु यहाँ लिख दो, वाज कहीं पे है तो वाज के नीचे यहाँ लगा दो, who was driver, driver आप लोगों का यहाँ पे आए ऑफ करण, तो करण के नीचे ये लिख दो और ऑफ आप लोगों का यहाँ पे हो गया। यहाँ तक बात समझ आ गई आप लोगों को? जितना मैंने अभी लिखा है जल्दी से रिप्लाई कीजिए। यहाँ तक आप लोगों को कुछ समझ आया मैंने क्या किया क्या नहीं किया? जल्दी से प्लीज, इतना टाइम मत लगाया करो। ओके, यहाँ तक आ गया समझ। ओके, अब हमारे पास क्या बचा, हम लोगों ने इतना सा पोर्शन कंप्लीट कर दिया, ठीक है, इतना सा पोर्शन कंप्लीट कर दिया। अब मेरे पास ये वाला पोर्शन बचा, इस पोर्शन को भी सेम फॉर्मेट में लिख दो। पहली लाइन में मैंने क्या लिखना है, पहली लाइन में मैंने लिखना है ए एस, आगे लिखना है ए एम, फिर लिखना है ओ सी, फिर आएगा ई एच और आएगा एक्स एम। पहली लाइन खत्म, सॉरी ए एस तो आपका नॉन एस का है, ठीक है ठीक है ठीक है। पहली लाइन खत्म हो गई। अब मुझे यहाँ से हिंट लेने पड़ेंगे कि दूसरी लाइन में एक ही वर्ड मैच करेगा, बाकियों को सीधा लिखना पड़ेगा। तो कौन सा वर्ड मैच कर रहा है, एक्स एम मैच कर गया आप लोगों का। और इसके आगे जितने भी वर्ड हैं, शब्द लिखे गए हैं, इनको आप लोग नॉर्मल ऐसे ही लिख दो, ए एल ए एक्स और आप लोगों का ए एस और एक्स ओ, ठीक है, इनको ऐसे उठा के आप लोग लिख सकते हो। नेक्स्ट है आपका एक्स एम ई एच और आई के। यहाँ से हिंट लो, तीसरी लाइन में दो वैल्यूज आएंगी, तो एक्स एम ई एच और आई के आपका पहले कहीं ना कहीं पे उठा के मैंने लिखा होगा। तो एक्स एम को ढूंढ लो, ई एच को ढूंढ लो, कहाँ लिखा है, तो एक्स एम यहाँ लिखा है, ई एच यहाँ लिखा है तीसरी लाइन में, और आई के का पता है कि आई के कहीं नहीं लिखा है, तो आई के आप लोगों ने ऐसे लिख दिया। तीन लाइन कवर हो गई। फोर्थ लाइन देख लीजिए, फोर्थ लाइन आई के है, एच एम है, ओ सी है, ई एक्स है और एक्स ओ है। तो सिर्फ दो ही वर्ड आप लोगों के लिखे हो, तीन वर्ड लिखे होंगे, सॉरी चार लिखे होंगे, एक आपका नहीं लिखा गया होगा। इसका मतलब आई के आप लोगों का कहीं ना कहीं हो सकता है, या एच एम हो सकता है, ओ सी, ई एक्स या एक्स ओ आप लोगों का कहीं ना कहीं होगा ही होगा, ठीक है। इसको ई जेड लिख लेना। तो इसको लिखना स्टार्ट करते हैं। आई के आप लोगों का कहीं पे लिखा है, आई के यहाँ लिखा हुआ है, एच एम कहीं पे लिखा है, एच एम आप लोगों का फोर्थ लाइन में यहाँ लिख दो, ओ सी कहीं लिखा है, ओ सी आप लोगों का यहाँ लिख दो, आगे ई जेड कहीं लिखा है, ई जेड हमें कहीं नहीं लिखा है तो ई जेड को मैं सेपरेट लिखूंगा, एक्स ओ कहीं लिखा है तो एक्स ओ को मैं यहाँ लिख दूंगा। पहली लाइन, दूसरी लाइन, तीसरी लाइन और चौथी लाइन। इस पूरी लाइन में कोई डाउट आया आप जल्दी बताओ।
इस लाइन को लिखने में कोई डाउट आया? कहीं ऐसा लगा हो कि नहीं ये क्या कर दिया इन्होंने, फिर से गलत कर रहे हैं। पहले भी गलत नहीं किया था, बट अब मैं आपको थोड़ा डिटेल में समझा रहा हूँ ताकि जो नौ बजे हम पढ़ेंगे वहाँ पे आप लोग क्या कर सको, अपने आप करना शुरू कर दो। समझ गए ना यहाँ तक सभी के सभी? कोई ऐसा तो नहीं है जिसको नहीं पता लगा, वो मैसेज करो जल्दी से, ठीक है जी। अब हमें क्वेश्चन आगे आ जाएंगे, आपसे बोल देगा कि भाई मोहन का कोड बता क्या है। अब कोड भी तो निकालने हैं मुझे, वो कैसे निकालूंगा मैं, कोड निकालने पड़ेंगे। स्टार्ट कर दो लिखना, स्टार्ट कर दो शुरू करना। पहली लाइन में हमें शी है, तो शी की वैल्यू देखो क्या है, ठीक है। शी कहाँ कहाँ लिखा है, शी आप लोगों का सिर्फ पहली ही लाइन में लिखा है, ठीक है। शी सिर्फ पहली लाइन में लिखा है, इस पूरी लाइन में देख लो ऐसी कोई वैल्यू है जो सिर्फ पहली लाइन में लिखी है, तो ए एम आप लोगों की पहली ही लाइन में लिखा गया है। हर एक कोड में ऐसा नहीं होगा कि आप लोगों को हर जगह ऐसे ही दिखेगा कि शी अगर पहली लाइन में है तो नेक्स्ट क्वेश्चन जो इसका जो आंसर होगा वो भी पहली लाइन में ही होगा, मतलब पहली लाइन में पहले नंबर पे होगा, ऐसा नहीं है। ये शायद यहाँ भी हो सकता था, ठीक है, ये मत समझना। आगे हमारा हु है, हु की वैल्यू देखो क्या है, हु हमारा कहाँ कहाँ पे लिखा है, हु लिखा है आपका पहली लाइन में और फोर्थ लाइन में, तो हु का जो कोड मिला मुझे वो पहली लाइन में और फोर्थ लाइन में। ऐसा कोड ढूंढो जो पहली लाइन और फोर्थ में है। ओसी आपका पहली लाइन में है और फोर्थ लाइन में है, तो हु का कोड क्या हो गया, ओसी हो गया। तीसरा आपको कह दिया नोज, नोज किस में है, पहली लाइन में है और तीसरी लाइन में है। ऐसा कोई वर्ड ढूंढो जो कि पहली और तीसरी में मिल जाए, तो पहली और तीसरी में हमारा कौन सा आ सकता है, ई एच आ गया पहली और तीसरी में, तो नोज का कोड आप लोगों ने पता कर लिया कि भाई नोज का कोड तो ई एच हो गया। आगे आ गया मोहन, मोहन पहली लाइन में बैठा है, दूसरी में भी बैठा है, तीसरी में भी बैठा है। मोहन का कोड है पहली लाइन का, दूसरी लाइन का और तीसरी लाइन का। ऐसा कोई कोड है जो पहली दूसरी तीसरी में है? एक्स एम, ये वाला, ये वाला। आप भी आंसर साथ साथ दे सकते हैं अगर आप लोगों को समझ आ चुका है। मोहन भी हो गया। अब आगे चलो, वाज अ गुड ड्राइवर। अब वाज अ गुड जो आप लोगों का है, वाज अ गुड ड्राइवर, ठीक है। अब ढूंढो यहाँ पे वाज आप लोगों का कहाँ पे है, इसका कोड ढूंढ लो। वाज आपका कहाँ कहाँ है, तो वाज हमें पता चल गया कहाँ है, वाज पहले में है और तीसरे में, पहले में है और फोर्थ में है। तो ढूंढो ऐसा कोई वर्ड है जो पहले में और फोर्थ में है, तो पहले में एच एम भी है और पहले में एक्स और ये भी है, तो इसके दो कोड बन रहे हैं। तो इसका मतलब अगर आप लोगों को एच एम और एक्स ओ मिले तो बाज के साथ एक और कोड मिल जाएगा जो कि पहले और चौथे में होगा, तो ये आपका ड्राइवर होगा इसके साथ। तो वाज और ड्राइवर आप लोगों का फर्स्ट और फोर्थ में होगा, फर्स्ट और फोर्थ में होगा, तो इसका कोड बनेगा एच एम और इसका कोड बनेगा एक्स ओ, ठीक है। आइदर कंडीशन, या तो ड्राइवर का कोड एच एम होगा या ड्राइवर का कोड एक्स ओ होगा, या ड्राइवर का कोड सॉरी या वाज का कोड एच एम होगा या वाज का कोड एक्स ओ होगा, ठीक है। ये भी समझ आ गया। इसके बाद हमारे पास कौन कौन से बचे हैं, इसके बाद हमारे पास ये वाज भी हो गया, ड्राइवर भी हो गया, अ गुड बचा। अ गुड का क्या हो सकता है कोड? तो अ और गुड का तो हमें पता ही है कि ये भी दोनों भाई साहब खाली हैं, ये भी दोनों खाली हैं। तो अ और गुड का जो कोड होगा वो या तो ए एल होगा या तो ए एस होगा, ठीक है। इसके बाद ड्राइवर भी हो गया, करण जी बचे हैं तो करण को लगा दो। करण किस में बैठा हुआ है? करण बैठा है तीसरे और फोर्थ में। ऐसी कोई वैल्यू है जो तीसरे और फोर्थ में है? आई और के आप लोगों की है, और ऑफ की वैल्यू आप लोगों के सामने है ई जेड। अब बताओ कितनों को समझ आया, कितनों को नहीं समझ आया? कर सकते हैं क्वेश्चन अगर मैं प्रैक्टिस के लिए क्वेश्चन दे दूं आप लोगों को। पहले दिन आप लोगों को ये क्वेश्चन होंगे, हंड्रेड परसेंट समझ आ गया, वेरी गुड, ठीक है। आप लोगों को क्या करना पड़ेगा, ये क्वेश्चन कुछ टफ नहीं होते हैं। आप लोग जैसे मैंने आपसे स्टार्टिंग में कहा कि वैसे ढूंढते जाओगे ना कि शी का कोड ये होगा ये होगा, ऐसे नहीं करना। जो चीज़ मैंने अभी आप लोगों को बताई है बस आप लोगों ने ये चीज़ फॉलो कर दी है। सब स्टूडेंट को समझ आ गया? कर सकते हैं ऐसे कोड आप लोग, सॉल्व करने को आ जाएं। ठीक है जी, ठीक है। नौ बजे की क्लास हो गई आप लोगों की। ए एस तो सारी लाइन में है, कौन सी सारी लाइन में है ए एस बताइए मुझे। ए एस तो सिर्फ आप लोगों का सेकंड लाइन में है, इसके अलावा तो ए एस कहीं भी नहीं आया आपका बच्चे। ए एस आप लोगों का सिर्फ सेकंड लाइन में है, नीचे देखो कहीं ए एस का नामो निशान ही नहीं मिल रहा मुझे। तो आपका डाउट आ रहा है, प्लीज़ पूछिए आप, तभी समझ आएगा आपको। जी क्या नाम है आपका? लक्ष्मी चंदेल जी। ए एस तो आपका सिर्फ बच्चे इसी लाइन में है। अच्छा नोज एज, अरे बच्चे इसका मतलब ये लिखा गया है कि she who knows is Mohan, इसको कहा जाता है। ये जो आप लोग इसको पढ़ रहे हो ना, is no as, इसको लिखा गया है कि इसका जो कोड दिया गया है वो A M O C E H और एक्स एम दिया गया है, ठीक है। Is known as का मतलब ये होता है, आप लोगों ने इसका मत कोड निकालने बैठ जाना यार, ये कोड नहीं है, ये तो आप लोगों को बताया गया है कि आप लोगों ने इसको ऐसे लिखना है, ठीक है जी। अच्छा ए एस की मैंने पहले लगा दी थी, वो मैंने, हाँ वो मैंने कैंसिल कर दी थी। एक क्वेश्चन और करवा दूं, आप लोगों की नौ बजे क्लास होगी उसमें करिए, ठीक है जी। अभी मेरी क्लास है कंप्यूटर स्टूडेंट की, वो वेट कर रहे हैं, ठीक है जी। मैं आप लोगों के साथ मिलता हूँ कौन सी क्लास में, नौ बजे की क्लास में। उसमें मैं आप लोगों को डायरेक्टली ये चीज़ें नहीं करवाऊंगा, पहले इसके बेसिक करवाऊंगा, ठीक है जी। ओके then, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thank you so much. कोई भी डाउट आएगा मैसेज कीजिए मुझे। ओके then, okay जी, बाय बाय।